हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। ipl 2024 का 19वां मुकाबला दो रॉयल्स के बीच में खेला जाने वाला है। एक तरफ है बैंगलोर के रॉयल्स तो दूसरी तरफ है राजस्थान के Royals. Royal Challengers Bangalore versus Rajasthan Royals, कौन सी टीम में मुकाबला जीतेगी? एक तरफ है जॉस द बॉस, दूसरी तरफ है फैफ डुप्लेसिस, एक तरफ है किंग कोहली, दूसरी तरफ है संजू सैमसन, एक तरफ है यशस्वी यंग जायसवाल, दूसरी तरफ है रियान यंग पराग। जी हाँ, बहुत ही कमाल का एक्साइटिंग मुकाबला होने वाला है। तो कौन सी टीम में मुकाबला जीत सकती है, इसके अलावा ड्रीम इलेवन टीम भी इस वीडियो में बताई जाएगी। आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक मत करो, मैं कह रहा हूँ मत लाइक करना, डिसलाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी मत करो, बट इस वीडियो को पूरा देख लेना। पूरा देख लोगे तो आपको समझ में खुद ही आ जाएगा कि क्या हालचाल है, कौन सी टीम मुकाबला जीत सकती है, किस किस प्लेयर को हमें अपनी टीम में लेना है। ठीक है, तो 6 अप्रैल को शाम साढ़े सात बजे से सवाई मानसिंह स्टेडियम जयपुर में मुकाबला खेला जाने वाला है। आइए दोनों टीमों का हालचाल देख लेते हैं, इस आईपीएल में किसका कैसा प्रदर्शन रहा है। तो दूसरे नंबर पर इस समय राजस्थान की टीम बनी हुई है और ज़बरदस्त हल्ला मचा रही है। तीन मैच खेली, तीनों जीत चुकी है। वहीं आरसीबी के लिए चीज़ें आसान नहीं है, चीज़ें सही नहीं जा रही है। चार मैच खेले हैं, एक जीते हैं और तीन हारे हैं, बैक टू बैक मैचेस हार रहे हैं। तो पॉइंट्स टेबल के लिए ten out of ten marks obviously यहाँ पर राजस्थान रॉयल्स को मिल रहे हैं और three out of ten marks जो है आरसीबी को मिल रहे हैं। प्रीवियस मैच की बात की जाए तो राजस्थान रॉयल्स अपना आखिरी मुकाबला मुंबई के घर में मुंबई से जीत कर आ रही है। 125 पे मुंबई को समेट दिया था। बहुत बड़ी बात होती है मुंबई में घुसकर मुंबई को 125 पे समेटना। गेंदबाजों ने ऑब्वियसली बहुत अच्छा काम किया होगा और यहाँ पे ट्रेंट बोल्ट का हाई वोल्टेज परफॉर्मेंस तीन विकेट के साथ हमें देखने को मिला। बर्गर को मौका मिला था प्लेइंग इलेवन में इस बार, क्योंकि संदीप शर्मा को नीगल इंजरी थी और इस मैच में वापस आ सकते हैं। दो विकेट निकाले, आवेश खान लगातार अच्छी गेंदबाजी करें। चतुर चालाक चहल सिर्फ ग्यारह रन दिए, चार ओवर में तीन विकेट निकाले। अश्विन को विकेट नहीं मिले लेकिन किफ़ायती गेंदबाजी कर रहे हैं। तो गेंदबाजी में काफ़ी दमखम नजर आ रहा है और गेंदबाजी राजस्थान रॉयल्स की इस वक्त सबसे बड़ी स्ट्रेंथ बनी हुई है और इस मैच में संदीप शर्मा भी वापस आ जाएंगे तो और भी मजबूत हो जाएगी इनकी गेंदबाजी। बैटिंग की बात की जाए तो भैया यशस्वी जायसवाल, जॉस बटलर अभी तक नहीं चले हैं, तो ये एक बड़ा कंसर्न है टीम के लिए कि अभी तक इनके दोनों ओपनर्स ने एक अच्छी शुरुआत टीम को नहीं दी है और पहले मैच में रन बनाने के बाद संजू सैमसन भी नहीं चल पाए हैं। और ये कहना गलत नहीं होगा कि रियान पराग के कंधे पे राजस्थान की बैटिंग चल रही है। नीचे से थोड़ा-थोड़ा सपोर्ट सब लोग कर रहे हैं, बट रियान पराग के कंधे पे ये बैटिंग चल रही है इस साल। तीनों ही मैचों में जो तीन मैच जीती है राजस्थान, उसमें रियान पराग ने अच्छी बैटिंग करके दिखाई है। खैर टीम जीत रही है, ये बहुत बड़ी बात है। और जॉस बटलर, यशस्वी जायसवाल उम्मीद करते हैं जल्दी फॉर्म में वापस आएंगे। एक मैच में संजू सैमसन तो चल ही चुके हैं। तो ten out of ten marks previous performance के लिए राजस्थान रॉयल्स को। अच्छा, एक और चीज़ है, ये देखना काफ़ी दिलचस्प होगा, जिस दिन रियान पराग नहीं चलेंगे उस दिन इस टीम का क्या हाल होता है।
आरसीबी की बात की जाए तो इनका आखिरी मुकाबला एलएसजी के साथ था, इनके घर में ही था, मैच हार गए, अट्ठाईस रन से मैच हार गए, एक सौ बयासी का टोटल था और एक सौ तिरपन पे सिमट गए। विराट इस बार नहीं चले और विराट नहीं चले तो आरसीबी भी नहीं चली। विराट बाईस पे आउट हो गए, फैफ लगातार फ्लॉप हो रहे हैं। रजत पाटीदार ने कोशिश की थोड़ी बहुत, उनतीस रन तक पहुंचे लेकिन कुछ किए नहीं। मैक्सवेल इस साल भैया मैक्सवेल का साल नहीं है, बहुत ही बेकार खेल रहे हैं, जीरो दो एक सिंगल डिजिट पे आउट हो रहे हैं। ग्रीन भी बेकार खेल रहे हैं, अनुज रावत भी स्ट्रगल कर रहे हैं। नीचे लमरोर ने कोशिश की थी आखिरी मुकाबले में लेकिन जीत नहीं दिला पाए थे, तेरह गेंदों पे तैंतीस रन बनाया। कार्तिक अच्छे फॉर्म में, तो नीचे कार्तिक लमरोर और एक मैच में अनुज चले थे, उसके बाद फ्लॉप हो रहे हैं तो अनुज को हटा दो। लमरोर और कार्तिक अच्छे फॉर्म में है बट ऊपर से अगर कोई रन नहीं करेगा तो नीचे ये क्या ही कर पाएंगे। तो बैटिंग में काफ़ी कंसर्न नजर आ रहा है, बैटिंग चल नहीं पा रही है। आरसीबी की बैटिंग विराट के कंधों पे इस वक्त चल रही है, ये कहना गलत नहीं होगा। गेंदबाजी की बात की जाए तो गेंदबाजी का भी भैया वही हाल है और टोपली को मौका दिया गया अल्जरी जोसेफ की जगह और ये भी बुरी तरीके से मार खाए, दस की इकोनॉमी से रन खर्च किए, एक विकेट लिए। यश दयाल ठीक गेंदबाजी कर रहे हैं, अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। सिराज महंगे साबित हो रहे हैं, पचास पचास रन खर्च कर रहे हैं। मैक्सवेल ने दो विकेट निकाले थे, बैटिंग नहीं की थी अच्छी बट विकेट निकाल कर दिया था। मयंक डागर भी मार खा रहे हैं, इनके दूसरे स्पिनर, और ग्रीन भी मार खा रहे हैं। तो गेंदबाजी में भी कुछ राहत नहीं देखने को मिल रही है, बहुत ही बेकार गेंदबाजी, बहुत ही बेकार बल्लेबाजी। और RCB is playing like RCB, RCB RCB की तरह ही इस साल खेल रही है, असली आरसीबी की तरह। बीच में कभी-कभी इनमें स्पार्क दिखने लगता है, मैचेस जीतने लगते हैं, बट ये है आरसीबी, असली RCB. Five out of ten marks previous performance के लिए आरसीबी को। प्लेइंग इलेवन में दोनों टीमों में बदलाव हो सकता है। संदीप शर्मा वापस आएंगे तो ऐसे में Burger as a impact substitute इस्तेमाल होंगे। शुभम दुबे का इस्तेमाल किया गया था संदीप शर्मा की जगह इंपैक्ट सब्स्टिट्यूट के रूप में, बट इस मैच में संदीप वापस आएंगे तो शिवम दुबे बाहर जा सकते हैं। और वहीं आरसीबी की बात कीजिए तो भैया विल जैक को मौका देना चाहिए। आप कैसे दे रहे हो, किसकी जगह दे रहे हो, ये कप्तान का हेडेक है, बट विल जैक की जगह तो टीम में बनती है। देखते हैं कि मौका देते हैं या नहीं, ठीक है। और आइए अब बिना किसी देरी की बैटल शुरू करते हैं भाई। ओपनिंग बैटल देखी जाए तो राजस्थान के रॉयल्स की तरफ से Jos the boss Yashasvi Jaiswal, वहीं रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की तरफ से Faf du Plessis, fabulous du Plessis the king Kohli यहाँ पे नजर आने वाले हैं। जॉस का फैफ से कंपेयर करते हैं तो दोनों बहुत ही खतरनाक खिलाड़ी, विध्वंसक ओपनर, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करते हैं। अगर टिक गए तो भैया सिंगल हैंडली मैच चलाते हैं। बट इस साल दोनों के लिए जो है साल अच्छा नहीं जा रहा है और बैक टू बैक मैचों में बटलर भी फ्लॉप हुए हैं और बैक टू बैक मैचों में फैफ भी फ्लॉप होते हुए नजर आए। तो बैटल इक्वल नजर आ रही है। एक सेंचुरी आरसीबी के खिलाफ बटलर की और एक सत्तर का स्कोर देखने को मिल रहा है। वहीं फैफ पचपन बासठ इस तरीके का स्कोर कर चुके हैं राजस्थान के खिलाफ। इस वेन्यू पर फैफ के नंबर अच्छे नहीं है, बट इस वेन्यू पर सत्रह पारियों में छः सौ छब्बीस बटलर के हैं, चौदह पारियों में चार सौ बारह आरसीबी के खिलाफ जो है बटलर के हैं और पंद्रह पारियों में चार सौ नवासी फैफ के हैं।
नंबर्स बहुत अच्छे हैं बट फॉर्म दोनों का अच्छा नहीं है, दोनों एक टाइप के सिमिलर खिलाड़ी, अगर चल गए तो अकेले ही मैच बदल देंगे। तो यहाँ पर बैटल मुझे इक्वल नज़र आ रहा है। अगर यशस्वी जायसवाल और विराट कोहली का कंपैरिजन किया जाए तो वैसे तो अवधा में विराट कोहली बहुत बड़े हैं, बट यशस्वी जायसवाल भी ताबड़तोड़ बल्लेबाज है, मॉडर्न टी ट्वेंटी प्लेयर है, बट फॉर्म इस साल इनके साथ भी नहीं है और विराट के साथ फॉर्म है सतहत्तर, तिरासी, बाईस, इक्कीस इस तरीके का स्कोर करें। वहीं यशस्वी जायसवाल दस, पाँच, चौबीस इस तरीके का स्कोर करते हुए नजर आए हैं। और वेन्यू पर भी नंबर्स कुछ खास नहीं है, आरसीबी के खिलाफ भी नंबर्स कुछ खास नहीं है। वैसे आरसीबी के आरआर के खिलाफ 618 रन विराट कोहली बना चुके हैं, एक्सपीरियंस्ड खिलाड़ी है, तो Virat the run machine king Kohli, Virat का एक फैक्टर अलग से ऐड हो जाता है, तो ये बैटल ऑब्वियसली विराट कोहली जीत रहे हैं। हाँ, Yashasvi Jaiswal modern T twenty player, अगर फॉर्म में होते तो फिर ये विराट पे भारी भी पड़ सकते हैं, बट इस वक्त फॉर्म में नहीं है, इसलिए ओपनिंग बैटल में नाइन आउट ऑफ टेन मार्क्स मिलते हैं किसको, आरसीबी को, और आरआर को मिलते हैं eight out of ten marks. दोनों टीमों के ओपनर्स ने इस साल अपनी अपनी टीमों को निराश किया है, अच्छी शुरुआत नहीं दे पाए हैं। मिडिल ऑर्डर की बात की जाए तो रॉयल्स की तरफ से, राजस्थान रॉयल्स की तरफ से संजू सैमसन, रियान पराग, ध्रुव जुरैल नजर आएंगे। वहीं आरसीबी की तरफ से रजत पाटीदार, ग्लेन मैक्सवेल और ग्रीन नजर आएंगे। नाम बड़े अच्छे अच्छे हैं दोनों टीमों के मिडिल ऑर्डर में, लेकिन आरआर की तरफ से रियान पराग बहुत अच्छे फॉर्म में है, उनके कंधे पे आरआर की बैटिंग चल रही है, लेकिन आरसीबी में ऐसा कोई नहीं है जो अपना कंधा आरसीबी को दे सके। Rajat Patidar back to back मैचों में फ्लॉप हो रहे हैं और इनके सामने संजू सैमसन है जो कि एटलीस्ट एक मैच में बयासी रन बना चुके हैं और अपना फॉर्म जाहिर कर चुके हैं। ठीक है, ऊपर से एक्सपीरियंस्ड खिलाड़ी भी है, इस वेन्यू पर 614 रन बना चुके हैं। आरसीबी के खिलाफ नंबर्स कुछ खास नहीं है, बट एक मैच में चल चुके हैं, एक्सपीरियंस्ड है, कैप्टन है, तो ये बैटल ऑब्वियसली संजू सैमसन जीत रहे हैं, रजत पाटीदार फॉर्म में नहीं है, एक भी मैच में नहीं चले हैं। रियान पराग मैक्सवेल का कंपैरिजन किया जाए, दोनों बैटिंग बॉलिंग कर लेते हैं, ठीक है, रियान पराग भी गेंदबाजी कर लेते हैं, बट गेंदबाजी कराई नहीं जा रही है। और ये देखिए तीनों ही मैचों में रन बनाते हुए नजर आए हैं Riyan Parag. Second leading scorer हैं इस वक्त इस आईपीएल के। मैक्सवेल एक में अट्ठाईस, इस आईपीएल में इनका उच्चतम स्कोर अट्ठाईस रहा है। उसके अलावा दो बार डक पे आउट हुए हैं, तो बहुत ही बेकार फॉर्म से जीत रहे हैं, बहुत ही बेकार फॉर्म से गुजर रहे हैं। ग्लेन मैक्सवेल जिस तरीके के खिलाड़ी है, अकेले मैच चलाते हैं, लेकिन ये साल इनका नहीं है, ये साल है रियान पराग का। डोमेस्टिक सीजन में अच्छा करके आ रहे हैं, अब आईपीएल में भी अपनी टीम को मैच जिता रहे हैं। और मुंबई में भी हमने देखा कि कैसे डिफिकल्ट सिचुएशन में इन्होंने मैच जिताया। बावन का एवरेज इस वेन्यू पर है रियान पराग का, और ये बैटल रियान पराग के फेवर में जा रहा है। तो मिडिल ऑर्डर में दो प्लेयर तो ऐसे ही जीत जा रहे हैं आरसीबी के प्लेयर से। और यहाँ ध्रुव जुरैल और कैमरन ग्रीन का कंपैरिजन किया जाए तो एक मैच में तैंतीस रन ग्रीन ने बनाया था, वहीं ध्रुव जुरैल बीस, बीस यहाँ आखिरी मैच में बैटिंग नहीं करी थी। उसके अलावा ट्वेंटी ट्वेंटी नॉट आउट बहुत रहते हैं ये, और नाइन्टी थर्टी नाइन इस तरीके का स्कोर किए। भाई ग्रीन का फॉर्म देखा जाए तो तैंतीस के अलावा नौ, तीन, अठारह, पच्चीस इस तरीके का स्कोर किए हैं, और ग्रीन के साथ गेंदबाजी का भी एक एडवांटेज आ जाता है। बट ध्रुव जुरैल जो है ये बहुत ही टैलेंटेड प्लेयर है, बहुत ज़्यादा टैलेंटेड प्लेयर है, इंटरनेशनल मैचों में भी अपना नाम बना चुके हैं। तो ये बैटल मुझे लगभग लगभग इक्वल नज़र आ रहा है। ठीक है, तो Middle order obviously Rajasthan Royals का इस वक्त थोड़ा ज़्यादा बेटर कर रहा है, eight out of ten marks और six out of ten RCB को, ठीक है। वैसे रियान पराग के दम पे चल रहा है मिडिल ऑर्डर राजस्थान का, बट एक मैच में संजू सैमसन चले हैं और ध्रुव जुरैल ने भी नॉट आउट कई बार जो है बीस पच्चीस रन करके दिखाया है, इसलिए मिडिल ऑर्डर ज़्यादा बेटर कर रहा है आरसीबी से आरआर का, ठीक है। लोअर ऑर्डर की बात की जाए तो रविचंद्रन अश्विन, सिमरन हेटमायर राजस्थान रॉयल्स की तरफ से नजर आएंगे। वहीं आरसीबी की तरफ से दिनेश कार्तिक, अनुज रावत और लमरोड नजर आने वाले। अच्छा, एक शुभम दुबे हैं, शुभम दुबे आखिरी मैच खेले थे, छः रन बनाए थे नॉट आउट, तो उन पर एक क्वेश्चन मार्क लगा हुआ, खेलेंगे नहीं खेलेंगे। संदीप शर्मा को चोट लगी थी, इस वजह से उनको मौका मिल गया, बट इस मैच में खेलेंगे नहीं खेलेंगे कोई गारंटी नहीं है, इसलिए उनको मैंने कंपेरिजन में नहीं रखा है। रवि अश्विन का दिनेश कार्तिक से कंपैरिजन किया जाए तो अश्विन ने अच्छी बैटिंग करके दिखाई है, उनतीस सोलह इस तरीके का स्कोर किया। आखिरी मैच में भी अच्छी पार्टनरशिप करी थी रियान पराग के साथ, बट दिनेश कार्तिक एक अलग ही लेवल पर खेल रहे हैं और बीस अट्ठाईस अड़तीस वो भी दस दस पंद्रह पंद्रह गेंदों पे बनाया है। यहाँ भी इकतीस का स्कोर हमें देखने को मिल रहा है और आरआर के खिलाफ छः सौ तीस रन बना चुके हैं। तो ये बैटल ऑब्वियसली दिनेश कार्तिक जीत रहे हैं। फिनिशिंग में दिनेश कार्तिक का इस वक्त जो है साम खास करके सामने वाले खिलाड़ियों में इनके टक्कर का कोई भी प्लेयर नहीं है। अगर सिमरन हेटमायर का अनुज रावत से कंपैरिजन किया जाए तो दोनों यंगस्टर खिलाड़ी, दोनों लेफ्ट हैंडर और एक ही हाइट के खिलाड़ी, एक ही तरीके की शैली है खेलने की, दोनों बहुत ही बेकार फॉर्म से गुजर रहे हैं। अनुज रावत भी स्कोर नहीं कर पा रहे हैं, हेटमायर भी स्कोर नहीं कर पा रहे हैं, तो ये बैटल ऑलमोस्ट इक्वल नज़र आ रही है। और महिपाल लमरोर आखिरी मुकाबले में बारह तेरह गेंदों पर सोलह रन बनाए थे, यहाँ सत्रह अठारह का स्कोर, यहाँ अड़तालीस का स्कोर देखने को मिल रहा है। बहुत ही ताबड़तोड़ खिलाड़ी है और फिनिशिंग में इनका भी कोई जवाब नहीं है। तो ये जो है आरसीबी को काफ़ी आगे लेकर चले जाते हैं, आरसीबी के लोअर ऑर्डर को काफ़ी मजबूत बना देते हैं, इसलिए लोअर ऑर्डर के बैटल में एक तरफा आरसीबी की टीम जीत रही है। Eight out of ten marks RCB को और six out of ten marks यहाँ पे राजस्थान रॉयल्स को मिलते हैं। पेस बैटल की बात की जाए तो राजस्थान की तरफ से ट्रेंट बोल्ट, संदीप शर्मा वापस आएंगे, आवेश खान, उसके अलावा आरसीबी की तरफ से टोपली, मोहम्मद सिराज और कैमरन ग्रीन नजर आने वाले। बोल्ट का टोपली से कंपैरिजन करते हैं, ठीक है, ओवरसीज़ वर्सेस ओवरसीज़। बोल्ट तीन विकेट यहाँ, दो विकेट यहाँ, तीन मैचों में पाँच विकेट उखाड़ चुके हैं और आखिरी मुकाबले में ट्रेंट बोल्ट का बहुत ही खतरनाक अवतार हमें देखने को मिला, गजब की गेंदबाजी करी थी। वहीं टोपली ने रन खर्च किए थे, पहला मैच खेले थे, एक विकेट लिया था और उससे पहले भी एक एक विकेट ही लिए हैं, कुछ खास फॉर्म में नहीं है। और आरसीबी के खिलाफ सोलह विकेट ट्रेंट बोल्ट ले चुके हैं, एक्सपीरियंस्ड खिलाड़ी नौ विकेट जो है इस वेन्यू पर ले चुके हैं और पहले गेंदबाजी करते हैं तो एक बार फिर से तबाही ला सकते हैं। तो ये एक तरफा बैटल जीत रहे हैं ट्रेंट बोल्ट। संदीप शर्मा और मोहम्मद सिराज का कंपैरिजन किया जाए तो ये साल दोनों के लिए बहुत ज़्यादा बेकार जा रहा है और आखिरी मैच संदीप शर्मा खेले नहीं थे, उससे पहले जीरो एक जीरो एक इस तरीके की गेंदबाजी करिए। वहीं सिराज का भी यही हाल है, जीरो एक जीरो जीरो कई बार विकेट लिया। तो ये बैटल ऑलमोस्ट जो है मुझे इक्वल नज़र आ रही है। और आवेश और कैमरन ग्रीन का कंपैरिजन किया जाए तो यहाँ पर दो विकेट लिया था ग्रीन ने, उसके बाद विकेट ही नहीं मिला, ऊपर से रन और खर्च कर रहे हैं। वहीं आवेश खान यहाँ चार विकेट लिए, यहाँ एक विकेट, बहुत ही कमाल की गेंदबाजी कर रहे हैं और क्रूशियल सिचुएशन में जो है क्रिटिकल सिचुएशन में क्रूशियल गेंदबाजी कर रहे हैं। तो आवेश खान ये बैटल जीतते हुए नजर आ रहे हैं। कैमरन ग्रीन के सामने बहुत ही बेटर साबित हो रहे हैं आवेश खान। तो पेस बैटल में nine out of ten marks मिलता है राजस्थान रॉयल्स को और seven out of ten marks मिलता है आरसीबी को। स्पिन बैटल की बात की जाए तो दो class spinner R R R के पास हैं, रवि अश्विन और यूजी चहल। तो स्पिन बैटल में राजस्थान का कोई जवाब नहीं, सामने ग्लैन मैक्सवेल और मयंक डागर हैं, लेकिन ये कुछ खास फॉर्म में है नहीं। यूजी चहल एक तरफा यहाँ पे जीत रहे हैं और ग्यारह रन देकर तीन विकेट यहाँ, डेथ ओवर में गेंदबाजी करते हुए दो विकेट यहाँ, एक विकेट यहाँ, चार विकेट यहाँ, दो विकेट यहाँ, और इधर सिर्फ एक विकेट है और यहाँ तीन विकेट है और कुछ नहीं है। तो ये एक तरफा बैटल जीत रहे हैं यूजी चहल। डेथ ओवर में भी गेंदबाजी करता है ये स्पिनर, ऐसा स्पिनर है चतुर चालाक चहल। मैक्सवेल और अश्विन का कंपेरिजन किया जाए तो मैक्सवेल ने आखिरी मुकाबले में दो विकेट निकाले थे, यहाँ दो विकेट निकाले। अश्विन यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, बट बैटिंग भी कर रहे हैं, साथ ही साथ गेंदबाजी में किफ़ायती गेंदबाजी कर रहे हैं। यहाँ एक विकेट निकाले, इंटरनेशनल मैचों में चार चार पाँच पाँच विकेट निकाल कर आए हैं। तो ऑब्वियसली यह बैटल रविचंद्रन अश्विन के फेवर में जा रहा है, हालांकि मैक्सवेल विकेट जरूर निकाल रहे हैं। तो स्पिन बैटल में six out of ten marks मिलता है आरसीबी को, क्योंकि मैक्सवेल विकेट निकाल रहे हैं, और nine out of ten marks मिलता है किसको, राजस्थान रॉयल्स को। Ten out of ten marks यहाँ मिलना चाहिए, बट अश्विन विकेट नहीं निकाल रहे, किफ़ायती गेंदबाजी सिर्फ कर रहे हैं। इम्पैक्ट सब्स्टिट्यूट की बात की जाए तो बर्गर आखिरी मुकाबले में प्लेइंग इलेवन में नजर आए थे, लेकिन वो एक बार फिर से ये इम्पैक्ट सब्स्टिट्यूट के रूप में खेलेंगे क्योंकि संदीप शर्मा वापस आ जाएंगे और दो दो विकेट लगातार ले रहे हैं। मुंबई के खिलाफ भी दो दो विकेट लिया था, यहाँ दो विकेट हमें देखने को मिला, तो कई बार तो दो विकेट लिया। ये यश दयाल भी अच्छी गेंदबाजी की थी आखिरी मुकाबले में, किफ़ायती गेंदबाजी की थी, एक विकेट यहाँ, एक विकेट यहाँ, एक विकेट यहाँ, और आर आर के खिलाफ आर आर के खिलाफ पाँच विकेट ले चुके हैं। इस वेन्यू पर दो पारियों में तीन विकेट बर्गर ले चुके हैं। तो बर्गर ये बैटल यश दयाल के सामने जीतते हुए नजर आ रहा है। Ten out of ten marks impact substitute के लिए आरआर को और eight out of ten marks जो है वो मिलता है किसको, आरसीबी को। हेड टू हेड बैटल्स की बात की जाए तो सत्ताईस मुकाबले हुए हैं, बारह आरआर और पंद्रह आरसीबी की टीम जीती है। आरसीबी यहाँ पर भारी पड़ रही है आरआर पे हेड टू हेड बैटल्स में, तो ten out of ten RCB, eight out of ten यहाँ पे आरआर। लास्ट फाइव मैचेस देखा जाए तो बैक टू बैक मुकाबले, चार बैक टू बैक मुकाबले आरआर जीती है और सिर्फ एक मैच पिछले पांच मैचों में जीती है आरसीबी। तो ऑब्वियसली यहाँ सिर्फ दो नंबर मिलते हैं आरसीबी को और eight out of ten marks मिलते हैं किसको, राजस्थान रॉयल्स को। पिच की बात की जाए तो जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम में मुकाबला खेला जाने वाला है, यानी कि रन हमें देखने को मिलेंगे और साथ ही में स्विंग भी देखने को मिलेगा। यहाँ पर नई गेंद के साथ बॉलर्स बहुत ही अच्छा मूवमेंट प्राप्त करते हैं, साथ ही साथ एक्स्ट्रा बाउंस भी हमें देखने को मिलता है। कभी कभी विकेट गेंदबाजों को फेवर करती है, बट मोस्टली जो है बैटर्स को फेवर करती है। तो five extra bonus point home advantage के लिए मिलता है राजस्थान रॉयल्स को। स्टैट्स देखा जाए तो चौवन मुकाबले हुए, एक सौ पैंसठ का एवरेज स्कोर है, बीस मैच, सिर्फ बीस मैच डिफेंड और चौंतीस मैच चेस हुए हैं। तो दूसरी पारी में बैटिंग करने वाली टीम के जीतने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं।
सोलह बार एक सौ पचास से नीचे, उन्नीस बार एक सौ पचास एक सौ सत्तर, दस बार एक सौ सत्तर से एक सौ नब्बे और नौ बार एक सौ नब्बे प्लस बन चुका है। यानी कि हाई स्कोरिंग मैच होने के चांसेस यहाँ पर ज़्यादा रहने वाले हैं, लो स्कोरिंग होने के चांसेस कम रहेंगे। ठीक है, चौवन मुकाबलों में एक सौ अट्ठासी विकेट पेसर्स ने और एक सौ आठ विकेट स्पिनर्स ने ली हैं। तो pacers in comparison to spinners ज़्यादा बेटर करते हैं। पेसर्स ने यहाँ दस विकेट, पेसर्स को मैं ज़्यादा रेट करूँगा टेन आउट ऑफ टेन और नाइन आउट ऑफ टेन स्पिनर्स को रेट करूँगा। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले फाइनल स्कोर बताने से पहले मैं आपसे अनुरोध करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो हमारे Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए, जहां पर असली प्रेडिक्शन आता है, टॉस, मैच, सेशन, दुनिया भर के जो प्रेडिक्शन होते हैं कवर किए जाते हैं। और इस मैच का भी फाइनल प्रेडिक्शन इस वीडियो में अभी मैं फाइनल प्रेडिक्शन नहीं बता रहा हूँ, फाइनल प्रेडिक्शन मैच से एक दो घंटे पहले टेलीग्राम पर डालूंगा। तो ये है यूज़र I D, user I D से सर्च कर रहे हैं तो लास्ट में एस लगाएं in at the rate Indian news experts. Otherwise आप बहुत सारे फेक चैनल्स बने हुए हैं उनसे जुड़ सकते हैं, ट्रैप हो सकते हैं। बेटर ये रहेगा कि लिंक से ज्वाइन करें, लिंक से ज्वाइन करेंगे तो आप सही जगह पे आ सकते हैं। तो लिंक से ज्वाइन कीजिए और हमारे टेलीग्राम से ज़रूर जुड़िए, यहाँ पर बहुत सारे पोल, न्यूज़ अपडेट्स आती रहती हैं। तो फाइनल स्कोर कुछ इस तरीके से है, आरआर को मिले हैं 91 आउट ऑफ 100 और आरसीबी को सिर्फ 64 आउट ऑफ 100 मार्क्स मिले हैं, यानी कि the winner is Rajasthan Royals. जी हाँ, according to me Rajasthan Royals में be the winner of this match. बाकी आपको क्या लगता है कौन सी टीम जीत सकती है, आप हमें comment करके जरूर बताइएगा। बाकी cricket is the game of uncertainty, यहाँ कभी भी कुछ भी हो सकता है। फैंसी टीम की बात की जाए तो सेफ टीम में Jos Buttler, Sanju Samson, captain Virat Kohli, Faf du Plessis, Jaiswal, Maxwell, Riyan Parag vice captain, Cameron Green, Yuzi Chahal, Trent Boult और बर्गर यहाँ पे नजर आ रहे हैं। जीएल टीम में संजू सैमसन है, विराट कोहली है, Faf du Plessis vice captain, Yashasvi Jaiswal, captain Maxwell, R Ashwin, Riyan Parag, Yuzi Chahal, Trent Boult, Siraj और यश दयाल यहाँ पे नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें और पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। धन्यवाद।